उसकार दोस्तों कुम कुम भागे के आने वाले एपिसोड में आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लगातार जोकी रिया इस समय रणवीर के आसपास मंडरा आते हुई नजर आ रही है लेकिन दोस्तों रणवीर ने जोकी खुलासा करिया है कि रिया एक बार फिर से त तुम्हें दुख नहीं होगा और नहीं ज़्यादा खुशी हो पाएगी लेकिन दोस्तों आप लोग देखी चुके हैं कि इधर सबसे ज़्यादा प्राची दुखी हैं और प्राची से ये बोल चुके हैं रणवीर के कुछ ही घंटे रुख जाओ कुछ ही घंटे में तु रज़ेदार होने जा रहा है जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लगातार प्राची और रणबीर के बीच में एक बार फिर से दोनों इस मुद्धे पर बातचीत करते हुए नजर आएंगे साथे दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि हमेशा से ही प्राची को जो की टारगेट करने की कोशिश की है और अब रिया बोलती हुई नजर आने वाली है सना से कि मुझे अब किसी का पुरा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमेशा मेशा के लिए प्राची जा रही ह इस गर से बहार जी हां इस तरीका से डायलोग वाजी करती हुई नजर आएगी लेकिन रनबीर की हकीकत के अगर बात की जाएं तो रनबीर देगा ड्रिंक में एक नसा की चीज जिसे वो रिया पी लेगी और रिया पीने के बाद में वो जो कि रनबीर से बुलेगी कि किसमी यानि कि उसे नसा हो जाएगा और नसा होने के बाद में जो की रिया बोलती है नजर आएगी पराची से कि पराची तुम यहां क्या कर रही हो ये हमारा private time चल रहा है मेरा और रनबीर का लेकिन पराची जानती है कि ऐससा कुछ होने वाला नहीं है रनबीर साहत धोका मुश से प्राच्छी को इस घर से जाने की कोई भी जरूरत नहीं होगी और इस घर से हमेशा हमेशा क्लिए अगर कोई बिदा होगा तो वो कोई और नहीं है बलकि वो हुरीया है साथ ही दोस्तों अनुरूत करना चाहूंगा चैनल को सस्क्राइब करने के बाद में वीडियो को बताएं गाइस थैंक यू सो मच्छ